हेलो गाइस, तो कैसे हो आप लोग? I hope अच्छे होंगे। तो मेरा नाम है रोहित कुमार और आज हम B.sc 2nd year की बुक रियल एनालिसिस और इसका चैप्टर नंबर 5 पावर सीरीज के एग्जांपल नंबर 2 को आज हम सॉल्व करेंगे। ठीक है, एग्जांपल नंबर 1 मैंने ऑलरेडी सॉल्व कर दी गई है, वो वीडियो भी अपलोड कर दी गई है, तो उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आपने इजी से चेक कर लेना है। ओके, और जो एग्जांपल नंबर 1 थी ना, उसमें डोमेन पूछा गया था। ठीक है, तो डोमेन देख लेना आपने कैसे निकाला हुआ, मैंने वीडियो अपलोड कर दी है, ऐसे डोमेन निकलेगी। और जब प्रूफ के लिए पूछा जाता है ना क्वेश्चन, तब कैसे करना है आपने सीखना है। प्रूफ के लिए बिल्कुल ईजी है, और जब भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा तो प्रूफ से रिलेटेड ही पूछा जाएगा। ठीक है, तो करते हैं इस क्वेश्चन को अब हम स्टार्ट। जब डोमेन होगा तो आपने वीडियो देख लेनी है फर्स्ट क्वेश्चन की, जब प्रूफ होगा तो आपने ये सीख लेना है कि कैसे प्रूफ करते हैं इसको। ठीक है, तो करते हैं इस एग्जाम्पल नंबर 2 को अब हम सॉल्व। तो ये रही आपके पास एग्जाम्पल नंबर 2। देखो, सोचने से पहले, सॉरी, इसको करने से पहले ना आपको क्या पता होना चाहिए, ए एन पता होना चाहिए इन क्वेश्चनों का। कई बार तो इन क्वेश्चनों में ए एन पहले दिया होता है, लास्ट में वो उठा के आप उससे कैरी ऑन कर सकते हो आगे। ओके, अब क्या करना है, ए एन नहीं दिया हुआ तो हमें ए एन बनाना पड़ेगा। कैसे बनेगा ए एन अभी बताते हैं, जैसे हम इनफाइनाइट सीरीज में करते आए हैं। ओके, तो summation infinity n is equal to 1, ये तो लिखना ही पड़ेगा। ठीक है, ए एन ऐसे ही बनता था, minus one n minus one divided by two n minus one और एक्स की power two n minus one. Sir ये आया कहाँ से, ये कहाँ से आ गया, ये तो नई प्रॉब्लम है अब। अच्छा देखो कि ये कहाँ से आया है, आपको ना एक माइंड लगाना पड़ा पड़ेगा, खुद से सोचना पड़ेगा कि ये ऐसी मैं क्या चीज़ रखूं ए एन ताकि मेरे पास ये चीज़ सेटिस्फाई हो जाए। इतना माइंड आपको लगाना ही पड़ेगा, ये ग्रेजुएशन लेवल है। ओके, अब देखो एन की जगह पे 1 पुट करके देखो, एन की जगह पे, सिर्फ एन की जगह पे, एक्स की जगह पे नहीं, सिर्फ एन की जगह पे। ओके, जब भी एन की जगह पे 1 पुट करके देखोगे तो आपके पास एक्स मिलेगा, ये मैं गारंटी देता हूँ, आप पुट करके देख लेना। ओके, और जब आप 2 पुट करके देखो तो देखोगे तो आपके पास ये चीज़ मिल जाएगी, सेटिस्फाई हो जाएगी। सिर्फ एन की जगह पे पुट करना है ये सभी वैल्यू। ओके, इतना तो कर लोगे। ठीक है जी, आपको खुद से सोचना पड़ेगा। ओके, क्या, क्या ऐसा क्या ए एन चूज करें कि ताकि ये चीज़ सेटिस्फाई हो रहे। ओके, तो आगे करते हैं अब हम। इसके बाद क्या करते थे हम, x की जगह पे क्या पुट करते थे, 0 1 2 3। ठीक है, तो x की जगह पे मैं अब x की जगह पे 0 1 2 0 तो लेना ही नहीं है, सिर्फ 1 पुट करके देखो x की जगह पे। ठीक है, तो x की जगह पे 1 पुट करना है, तो जो भी नई टर्म निकल के आएगी वो होती थी हमारी फाइनल ए एन होती थी। ओके, तो इसको समीशन में हटा के लिखना है, सिर्फ x की जगह पे वन पुट करना है, जीरो पुट करोगे तो ये तो पूरा जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो टू एन माइनस वन, तो x की जगह पे, सॉरी x की जगह पे वन पुट किया तो ये टू एन माइनस वन, तो वन की power two n minus one कितना होता है, वन ही होता है, ठीक है। तो आपके पास ए एन क्या मिल जाएगा, माइनस वन एन की पावर माइनस वन और टू एन माइनस वन, ये होता था, ठीक है। इतना तो क्लियर है ना। अब आगे देखो कैसे करना है, अब आगे देखो थोड़ा सा ध्यान देना है आपने। इसके बाद जो स्टेप होता था पावर सीरीज में, आपने n की जगह पे क्या पुट करना है, n plus one put करना है। क्या पुट करना है, n की जगह पे n plus one इस इक्वेशन में, ओके। तो n की जगह पे n plus one apply कर दिया, जहाँ जहाँ पे आपको n दिखाई देता है वहाँ पे क्या पुट करना है, n plus one put करना है। तो कर दो पुट माइनस वन, देखो इसकी जगह पे n की जगह पे n plus one put करोगे तो n plus one और माइनस वन ये वाला इसे ये मर जाएगा, डिवाइडेड बाय ये नीचे टू, एन की जगह पे क्या पुट करना है, एन प्लस वन और माइनस वन, हमारे पास क्या बच गया, माइनस वन की पावर एन, ठीक है। और डिवाइडेड बाय इसको अंदर मल्टीप्लाई कर दो टू एन और टू माइनस वन, तो हमारा आंसर आने वाला है माइनस वन की पावर एन और टू एन प्लस वन, ठीक है। तो ए एन प्लस वन का आंसर क्या आ गया हमारे पास, ये आ गया, ठीक है। इतना तो क्लियर है ना आपको। अब इसके बाद हम नेक्स्ट पेज पे करते हैं, ओके। तो ये तो लास्ट में आ गया था हमारा इतना, ठीक है। आगे रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस का फार्मूला क्या होता है, r is equal to limit n approaches to infinity और a n divided by a n plus one, okay, ये होता था। अब देखो ए एन की वैल्यू आपके पास क्या आई थी, ठीक है, देख लेनी है। ए एन की वैल्यू आपके पास आई थी ये वाली, ठीक है, ये वैल्यू आई थी ए एन की ना, पुट कर देनी है इसमें, ठीक है। तो पुट कर दो, क्या थी, माइनस वन की पावर एन माइनस वन और divided by two n minus one, और ए एन प्लस वन की वैल्यू तो आपके सामने लिखी हुई है, ठीक है, माइनस वन की पावर एन और divided by two n plus one, ठीक है। तो आपके पास ये वैल्यू आ गई, ठीक है। अब देखो माइनस वन और ये माइनस वन जैसे ये कट जाएगा, ठीक है, और ये वाली टर्म कहाँ चली जाएगी, ऊपर चली जाएगी, तो हमारे पास बच जाएगा two n plus one divided by two n minus one, और ये मॉडुलस में बंद, और लास्ट में ये लिख लेना limit n approaches to infinity इसके साथ लिख लेना, ओके। अब देखो आगे क्या है, r is equal to limit n approaches to infinity, ठीक है, ब्रैकेट ओपन कर दो, जो फर्स्ट टर्म होती है ना उसी के साथ डिवाइड कर दो, ठीक है, क्या है एन है ना, ठीक है, तो सबके नीचे एन डिवाइड कर दो, ठीक है, तो two n upon n minus one upon n, ठीक है, और एन की जगह पे क्या पुट कर दो, इन्फिनिटी पुट कर दो, तो वन अपॉन इन्फिनिटी कितना होता है, जीरो, इसे ये कट गया, इसे ये कट गया, बाकी तो हमारा क्या बच जाएगा टू प्लस ज़ीरो और टू माइनस ज़ीरो, तो टू से टू कट गया, आंसर क्या आ गया वन। तो रेडियस की वैल्यू कितनी आ गई वन, ठीक है। जैसे हमने एग्जांपल नंबर वन की थी तो वैसे नहीं करना है वो अब क्वेश्चन, ठीक है। आगे उसमें डोमेन पूछा तो डोमेन निकाल दिया था, अब डोमेन नहीं निकालना है यहाँ से, तो आप लिख दो इसका आंसर ए एन और ए एन प्लस वन का आंसर क्या आया हमारे पास वन आया, ठीक है। इतना तो क्लियर है। अब आगे देखो कैसे करना है, आपने गिवन एक सीरीज लिख दो, ठीक है। आपके पास सीरीज कैसे बनेगी, तो फार्मूला लिखा था ना, चलो लिख ही देते हैं, वो ये होता था फार्मूला। अब देखो आर की वैल्यू कितनी आई, एक वन आई ना, तो एक बार माइनस वन एक बार प्लस वन, तो इसको कन्वर्जेंस में लिख दो। कन्वर्जेंस में कैसे लिखी जाती है, ध्यान देना थोड़ा सा, x लेस देन वन और माइनस वन, ठीक है, ऐसे लिखी जाती है कन्वर्जेंस में, ओके। पीछे भी किया था एग्जाम्पल नंबर वन में हमने ऐसे ही, ओके। तो इसके बाद क्या करना है आपने, देखो ये वाला होता है लेस और ये वाला होता है ग्रेटर, तो मतलब ये पॉजिटिव मिल रहा है ना, तो एक बार x की जगह पे क्या पुट कर दो, वन पुट कर दो, एक बार x की जगह पे माइनस वन पुट कर दो, ठीक है। तो आप वन पुट करोगे तो तब भी आपका आंसर आ ही जाएगा। पर करना किसमें है ये पुट, देखो ये लिखी होगी आपने इक्वेशन ये वाली, ठीक है, ये पूरी की पूरी लिख लेनी है आपने एक बार, ओके। तो क्या थी इक्वेशन, मैं लिख लेता हूँ एक बार पूरी की पूरी। Summation minus one n minus one और टू एन माइनस वन और x की power two n minus one ये थी। तो x की जगह पे क्या पुट करना था, वन ही तो पुट करना था, इधर कर लेते हैं बाकी का, ठीक है। x की जगह पे वन पुट कर दो तो आपके पास आंसर क्या आ जाएगा, देखो आंसर फिर आ गया आपका, ठीक है। तो लिखो समीशन इन्फिनिटी भी लगा लेना, ठीक है, इनके ऊपर। अब क्या आ जाएगा, minus one n minus one divided by two n minus one, ये आ जाएगा आपका आंसर फाइनल, ठीक है। आपने ये क्वेश्चन ऐसे ही करना है। तो इसके बाद आप लिख सकते हो is convergent, ठीक है। तो ऐसे ही हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.